बाबा रे, ये क्या Suspense था यार। मतलब मुझे नहीं पता कि ये किसी दूसरी फिल्म का रीमेक है या नहीं, क्योंकि अगर ये रीमेक है तो मैंने ओरिजिनल फिल्म नहीं देखी है, सो सॉरी। बट Bollywood में बनी ये Forensic फिल्म कैसी है, आइए जानते हैं। तो वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Zee5 पर एक फिल्म आई है, Forensic suspense thriller murder mystery वाली फिल्म, या कहे साइकोलॉजिकल मर्डर Mystery वाली फिल्म, जो सिर्फ दो घंटे की ही है और आपको लास्ट तक सीट से बांधे भी रखेगी। फिल्म की कहानी है मसूरी की, जहां हो रहे हैं सीरियल मर्डर्स, वो भी सिर्फ छोटी बच्चियों के, उनके ही बर्थडे के दिन, और शक जा रहा है किसी 10-12 साल के बच्चे पर। फिल्म में लीड रोल में है Radhika Aapte और Vikrant Massey. Radhika Aapte एक पुलिस ऑफिसर है और विक्रांत एक Forensic एक्सपर्ट, और दोनों मिलकर बच्चियों के सीरियल मर्डर्स के केसेस को हैंडल कर रहे हैं। पर मामला तब बिगड़ जाता है जब ये मर्डर Mystery पर्सनल हो जाती है। पर कहानी एग्जैक्टली क्या है, कौन है मर्डरर और वो सिर्फ मासूम बच्चों का ही मर्डर क्यों कर रहा है, वो देखने के लिए आपको मूवी तो देखनी ही पड़ेगी। पर अगर आप इंटरेस्टेड हो ऐसी की साइकोलॉजिकल Thriller Mystery में, तो मैं रेकमेंड करूंगा आपको अनसॉल्व्ड Mystery ऑफ इंडिया की ये ऑडियो बुक, जिसमें आपको इंडिया के अलग अलग Mystery और Suspense से भरी वो भी रियल लाइफ कहानियां सुनने को मिलेगी, जो अवेलेबल है ऑन कुकू एफएम, वो भी हिंदी में, क्योंकि ये इंडिया का लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है 4.5 प्लस की रेटिंग्स के साथ, जिसमें है हजार घंटे से भी ज्यादा का क्रिएटिव कंटेंट और नॉन फिक्शन ऑडियो बुक्स की ह्यूज लाइब्रेरी, जिसमें ना ही सिर्फ suspense thriller but motivational, biographical, comedy, crime, educational पर बेस्ड ऑडियो बुक्स भी है, वो भी हिंदी, मराठी, इंग्लिश या ढेर सारी अदर रीजनल लैंग्वेजेस में। और ये सबसे इजीएस्ट वे है अपने नॉलेज को पॉजिटिव वे में ट्रांसफॉर्म करने का। वैसे तो इसका जनरल कॉस्ट 399 पर ईयर है, पर रुको, डिस्क्रिप्शन के लिंक पर क्लिक करके मेरा Coupon code YOGI50 use करो और आप में से 250 यूजर्स को मिलेगा 50% डिस्काउंट, यानी एक साल का सब्सक्रिप्शन सिर्फ 199 में। तो किस बात का है इंतजार, कुकू एफएम डाउनलोड करना यार। वैसे बात अगर इस फिल्म की करें तो इस फिल्म ने बहुत हद तक मुझे इंप्रेस किया। मतलब जितना भी आप प्रेडिक्ट करने का ट्राई करोगे कि ये खूनी होगा या वो खूनी होगा, सब कुछ लास्ट में धरा का धरा रह जाएगा और खूनी कोई और ही निकलेगा। And that was shocking for me. Shocking के साथ साथ इसका क्लाइमैक्स हमें एक अलग ही ट्विस्ट और बैक स्टोरी के साथ जोड़ देता है, जिसकी वजह से इस फिल्म में एक साइकोलॉजिकल ड्रामा भी क्रिएट हो जाता है, जो बहुत हद तक वर्कआउट भी करता है। जो लास्ट के पंद्रह मिनट है जिसमें क्लाइमैक्स खुलने लगता है, तब मुझे थोड़ा सा लगा कि यार ओवर एक्टिंग हो रही है। जो मेन विलन सामने आता है, मेन मर्डरर, उसकी एक्टिंग और थोड़ी साइकोपैथिक हो सकती थी और थोड़ा क्रेजीनेस दिखाना चाहिए था, क्योंकि अगर आपके पास एक अच्छी स्टोरी है तो उसके लिए अच्छे परफॉर्मर की भी जरूरत होती है जो उस कैरेक्टर में जान डाल दे। पर लास्ट में विलन ने मुझे थोड़ा सा निराश किया। इस फिल्म के प्लस पॉइंट है इसकी फास्ट पेस्ड कहानी, जो आपको बोर तो नहीं होने देगी। इसका क्लाइमैक्स जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि हैं ये मर्डरर है। और इसकी स्टोरी लाइन जो बाकी मर्डर Mystery से थोड़ी सी डिफरेंट लगेगी। इस फिल्म के माइनस पॉइंट से विलन की not so good acting, story में जबरदस्ती का रोमांस और इस फिल्म के बहुत ही वाहियात गाने। मन तो कर रहा था कि फॉरवर्ड करूं, पर गाने में स्टोरी थी तो आपको भी वो गाने देखने पड़ेंगे, आप भी वो स्किप नहीं कर सकते। बाकी ओवरऑल ये एक वन टाइम वॉच मूवी है जो आप फैमिली के साथ देख सकते हो। एक दो किसेस है इसमें जो ओके ओके है and that is normal nowadays. गालियां नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। मैं दूंगा इस मूवी को 3 आउट ऑफ 5 स्टार्स। और हाँ, डिस्क्रिप्शन के लिंक से कुक्कू एफएम डाउनलोड करना ना भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।